जय हिंद दोस्तों, स्वागत है Hp General Knowledge 53 के इस weekly current affair video में। तो आज की इस वीडियो में हम 1 जनवरी से 7 जनवरी 2022 तक के weekly current affair जो कि Himachal Pradesh पर आधारित होंगे वो हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो देखते हैं कि आज की इस वीडियो में क्या कुछ खास है। चलते हैं वीडियो में पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न जो है उसमें पूछा गया है कि अटल श्रेष्ठ योजना में निम्न में से कौन सी नगर परिषद जो है वो राज्य भर में प्रथम स्थान में रही है। ऑप्शन चार दिए हैं। पहला ऑप्शन है नगर परिषद पालमपुर, दूसरा ऑप्शन है नगर परिषद बैजनाथ पपरोला, तीसरा ऑप्शन है नगर परिषद नाहन और चौथा जो ऑप्शन है वो है नगर परिषद सिरमौर। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी नगर परिषद नाहन। नगर परिषद नाहन जो है वो अटल श्रेष्ठ योजना में प्रथम स्थान में रही है। Himachal Pradesh में ये प्रथम स्थान पर रही है। Himachal Pradesh सरकार द्वारा जो है शहरी विकास निदेशालय के माध्यम से चलाई जा रही योजना जो कि अटल श्रेष्ठ योजना है उसमें नगर परिषद नाहन जो है प्रदेश भर में प्रथम स्थान पर ये रही है। नगर परिषद नाहन को एक करोड़ एक करोड़ रुपए राशि जो है वो इस पुरस्कार के रूप में दी जाएगी। और ये पुरस्कार इसको क्यों मिला है? तो जनहित से जुड़ी सेवाओं में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए यह पुरस्कार जो है नगर परिषद नाहन को मिला है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगले प्रश्न में पूछा है कि देश का प्रथम एलपीजी युक्त और धुआं मुक्त राज्य कौन बना है? ऑप्शन ए है हरियाणा, ऑप्शन बी है उत्तराखंड, ऑप्शन सी है हिमाचल और ऑप्शन डी है चंडीगढ़। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी हिमाचल। Himachal Pradesh देश भर में प्रथम एलपीजी युक्त और धुआं मुक्त राज्य जो है वो बन गया है। ये कैसे संभव हो पाया? तो केंद्र सरकार की उज्ज्वला योजना और Himachal Pradesh सरकार की गृहिणी सुविधा योजना की बदौलत जो है वो एलपीजी युक्त और धुआं मुक्त राज्य जो है Himachal Pradesh बना है। तो जो केंद्र सरकार की योजना थी उसका नाम था उज्ज्वला योजना। तो उज्ज्वला योजना से लगभग इक्कीस दशमलव आठ एक करोड़ रुपए की राशि से लगभग जो एक लाख छत्तीस हजार गैस कनेक्शन जो है वो Himachal Pradesh को दिए गए। एक लाख छत्तीस हजार गैस कनेक्शन जो है Himachal Pradesh को दिए गए। वहीं Himachal Pradesh सरकार की एक अलग से अपनी योजना थी गृहिणी सुविधा योजना, जो कि उन लोगों को गैस सिलेंडर वितरित किए गए जो कि उज्ज्वला योजना के दायरे में नहीं आ पा रहे थे। तो जो लोग उज्ज्वला योजना से वंचित रह गए उनको Himachal Pradesh सरकार की गृहिणी सुविधा योजना जो है वो प्रदान की गई और उसकी बदौलत जो है Himachal Pradesh में 120 करोड़ रुपए जो है वो खर्च किए गए और लगभग तीन लाख तेईस हजार जो है वो गैस सिलेंडर Himachal Pradesh के लोगों को वितरित किए गए।
आपने याद रखना है यहाँ पर कि गृहिणी सुविधा योजना कब शुरू की गई थी, तो 26 मई 2018 से गृहिणी सुविधा योजना जो थी वो Himachal Pradesh में शुरू की गई थी। कब से की गई थी? 26 मई 2018 से। यह आपने याद रखना है, परीक्षा की दृष्टि से यह प्रश्न भी पूछा जा सकता है। तो पहला एलपीजी युक्त और धुआं मुक्त राज्य कौन बना है? वो बना है Himachal Pradesh. अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगले प्रश्न में पूछा है कि राज्य का छठा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर बनने जा रहा है? ऑप्शन है शिमला, ऑप्शन बी है कांगड़ा, ऑप्शन सी है बद्दी और ऑप्शन डी जो है वो है ऊना। तो राज्य का जो छठा राष्ट्रीय उद्यान बनने जा रहा है वो बनने जा रहा है जिला कांगड़ा में। तो जिला कांगड़ा का जो गोपालपुर चिड़ियाघर है वो राज्य का छठा नेशनल पार्क जो है वो बनाया जा रहा है Himachal Pradesh सरकार द्वारा, जिसके लिए जो है वो कागजी कार्रवाई अभी की जा रही है, वो पूरी की जा रही है। उसके बाद छठा नेशनल पार्क जो बनेगा वो बनेगा गोपालपुर चिड़ियाघर, जो कि जिला कांगड़ा में है। तो बात करें गोपालपुर चिड़ियाघर की, तो 24 मार्च उन्नीस सौ बानवे को 1992 को ये जो था वो चिड़ियाघर बना था। यहाँ पर 20 अलग अलग प्रजातियों के जो जानवर पंजीकृत हैं, लगभग एक सौ इक्यासी जानवर हैं जो कि समय समय पर बढ़ते और घटते रहते हैं। तो 20 अलग अलग प्रजातियों के जानवर यहाँ पर रखे गए हैं। 5 राष्ट्रीय उद्यान इस समय Himachal Pradesh में है और छठा जो है ये बनाया जा रहा है। देखते हैं अगला प्रश्न। अगले प्रश्न में पूछा है Himachal Pradesh की पहली पुष्प मंडी जो है वो कहाँ पर बनाई गई? ऑप्शन ए है परवाणु, ऑप्शन बी है कांगड़ा, ऑप्शन सी है हमीरपुर, ऑप्शन डी है ऊना। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए परवाणु। तो Himachal Pradesh की पहली पुष्प मंडी जो है वो बनाई गई है परवाणु में। आपने याद रखना है जो दूसरी पुष्प मंडी है वो कहाँ पर बनाई जाएगी, तो वो दूसरी जो पुष्प मंडी है वो बनाई जाएगी जिला ऊना में। तो ये सेकंड पुष्प मंडी होगी Himachal Pradesh की। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगले प्रश्न में पूछा गया कि Himachal Pradesh की सिक्स्थ काउ सेंचुरी कहाँ पर बनाई जा रही है? ऑप्शन ए है शिमला, ऑप्शन बी है कांगड़ा, ऑप्शन सी है बद्दी, ऑप्शन डी है ऊना। तो Himachal Pradesh की जो सिक्स्थ काउ सेंचुरी है वो बनाई जा रही है जिला शिमला के सुन्नी में। तो ऑप्शन ए जो है सही जवाब है, शिमला में ये बनाई जा रही है सुन्नी में। तो ये किसके लिए बनाई जा रही है? तो बेसहारा पशुओं के लिए बनाई जा रही है ये काउ सेंचुरी, और ये 35 बीघा ज़मीन पर ये बनाई जा रही है। इसमें जो है ब्रीडिंग सेंटर के तौर पर भी इसको जो है बनाया जाएगा। Himachal Pradesh की पहाड़ी गाय को क्या नाम दिया है ये भी आपने याद रखना है। तो Himachal Pradesh की जो पहाड़ी गाय है उसका नाम क्या है, ये परीक्षा में प्रश्न पूछा जा सकता है। तो Himachal Pradesh की पहाड़ी गाय है उसका नाम है गौरी। बाकी यहाँ पर और भी गिर हो गया, रेड सिंधी हो गया, साहिवाल इत्यादि जो मुख्य नस्लें हैं Himachal Pradesh की गायों की ये मुख्य नस्लें हैं। तो Himachal Pradesh की जो पहाड़ी गाय है उसका नाम रखा है गौरी, ये आपने याद रखना है। तो ये जो गौ सेंचुरी है ये लगभग 11 जिलों में खोलने का ये प्रावधान है, इसका लक्ष्य जो है वो रखा गया है। कहाँ कहाँ पर इसमें अभी तक जो ये गौ सेंचुरीज बनाई गई हैं तो बनाई गई हैं एक तो कोटला वरोग में जो कि सिरमौर में है वहाँ पर बनाई गई है, थाना कला है जो कि खास ऊना में वहाँ पर बनाई गई है, हांडा कुंडी सोल, सोलन में बनाई गई है, खैरी जो है हमीरपुर में बनाई गई है, कांगड़ा में ये बनाई गई है। तो कुल पाँच है और छठी जो है ये अब शिमला में बनाई जाएगी। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगले प्रश्न में पूछा कि हाल ही में जिला चंबा के किस मेले को जिला स्तरीय मेले का दर्जा दिया गया है? ऑप्शन ए है आषाढ़ नाग मेला, ऑप्शन बी है फूल यात्रा मेला, ऑप्शन सी है सुई मेला और ऑप्शन डी है भरमौर यात्रा। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए आषाढ़ नाग मेला। तो आषाढ़ नाग मेला कहाँ पर मनाया जाता है? तो ये बनीखेत में ये मनाया जाता है, बनीखेत में, जिला चंबा के बनीखेत में ये मनाया जाता है। और ये कब मनाया जाता है? तो 21 से 24 जून को ये मनाया जाता है। 21 से 24 जून तक ये मनाया जाता है। लगभग 150 वर्ष पुराना ये मेला है और हाल ही में इसे जो है जिला स्तरीय मेले का दर्जा दिया गया। आषाढ़ नाग मेले को जिला स्तरीय मेले का दर्जा जो है वो दिया गया। अगला प्रश्न है, आदि बद्री बांध का निर्माण कहाँ पर किया जा रहा है? ऑप्शन ए है हरियाणा, ऑप्शन बी है उत्तराखंड, ऑप्शन सी है हिमाचल, ऑप्शन डी है उत्तर प्रदेश। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए हरियाणा। तो हरियाणा में जो है वो आदि बद्री बांध का निर्माण किया जा रहा है। तो ये प्रश्न हमने यहाँ पर Himachal Pradesh weekly current affair में क्यों डाला है? तो ये इसलिए डाला है क्योंकि ये जो बांध बनाया जा रहा है हरियाणा में, ये सोम नदी पर बनाया जा रहा है, परंतु कहाँ पर बनाया जा रहा है? Himachal Pradesh की सीमा पर ये बनाया जा रहा है। और जो इसका डैम बनाया जाएगा, बांध बनाया जाएगा ये, तो इसमें जो 77 हेक्टेयर भूमि है वो Himachal Pradesh की आएगी। Himachal Pradesh भूमि जो है वो ये अपनी हरियाणा को दे रहा है इसको, इस बांध को बनाने के लिए। आदि बद्री बांध जो है इसको बनाने के लिए हिमाचल अपनी 77 हेक्टेयर भूमि हरियाणा को दे रहा है। और हरियाणा की अपनी भूमि कितनी आएगी इसमें? 11 हेक्टेयर। तो 11 हेक्टेयर इसमें हिमाचल, हरियाणा की आएगी और 77 हेक्टेयर इसमें हिमाचल की भूमि आएगी। और हिमाचल की लगभग 3000 आबादी जो है वो इससे प्रभावित होगी, इस बांध को बनाने से ये प्रभावित होगी।
अब देखते हैं अगला प्रश्न। तो अगला प्रश्न है कि मनाली विंटर कार्निवल में विंटर क्वीन खिताब किसने जीता है? ऑप्शन ए है ताप्ती ठाकुर, ऑप्शन बी है इशिता कश्यप, ऑप्शन सी है आशिमा चौहान, ऑप्शन डी है मृदुला तेक्ता। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी आशिमा चौहान। आशिमा चौहान ने मनाली विंटर कार्निवल में विंटर क्वीन का जो खिताब है अपने नाम किया है। जो आशिमा चौहान है ये रोहड़ू की रहने वाली हैं और ये एमबीबीएस की डिग्री जो है ये कर रही हैं। कहाँ से कर रही हैं? तो हांगकांग से ये कर रही हैं अपनी डिग्री। और विंटर कार्निवल जो था ये पाँच दिनों तक चला। ताप्ती ठाकुर, ये जो ताप्ती ठाकुर है इसमें फर्स्ट रनर अप रही। ये कहाँ से हैं? ये मध्य प्रदेश से हैं, एमपी से हैं। और जो थर्ड रन रनर अप इसमें रही हैं वो रही हैं ईशिता कश्यप। तो ईशिता कश्यप कहाँ से हैं? ये डलहौजी से हैं। ये सेकंड रनर अप हैं। जो विनर रही हैं आशिमा रही हैं, फर्स्ट रनर अप ताप्ती रही है और सेकंड रनर अप जो रही है ईशिता कश्यप रही है। वो कहाँ से हैं? वो हैं डलहौजी से। अगला प्रश्न जो है कि ये हमारे व्यूअर्स के लिए है कि देश का सबसे बड़ा ऑटो पार्क Himachal Pradesh में कहाँ पर बनाया जा रहा है। उससे पहले एक प्रश्न है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ जो इसमें ऐड करने में छूट गया है। तो मिशन दृष्टि, मिशन दृष्टि की शुरुआत क्यों की गई है? ये अभी हाल ही में इसकी शुरुआत की गई है। तो ये सिक्स से ट्वेल्थ तक के बच्चों की आंखों की जांच के लिए मिशन दृष्टि की शुरुआत की गई है। जयराम ठाकुर ने अपने जन्म दिवस के अवसर पर मिशन दृष्टि की शुरुआत की है। ये प्रश्न आपने याद रख लेना है, मिशन दृष्टि ये ऐड करने से रह गया था। और इस प्रश्न का जो उत्तर है आपने हमें कमेंट सेक्शन में देना है। और एक प्रश्न और आपसे पूछना चाहता हूँ कि जो अभी हाल ही में जयराम ठाकुर जी ने अपना जन्म दिवस मनाया, तो अपना कौन सा जन्म दिवस जयराम ठाकुर जी ने मनाया, ये आपने हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ इसे ज़रूर शेयर करें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो भी वीडियोज़ हैं उनकी अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।